चवन्नी चवन्नी दस पैसा पांच पैसे से काम नहीं चलेगा और कॉम्प्लिकेशन पैदा होंगे। जब सुप्रीम कोर्ट ने यह बोल दिया है तो अगर मेरी एडवाइस हिंदू पक्ष या मंदिर पक्ष माने, मैं कहूंगा तुरंत एक पिटीशन लगाओ डिस्ट्रिक्ट जज की यहां कि ये पूरा प्रांगण जिसमें सांकेतिक पूजा होती रहे और सांकेतिक उधर कुरान की तलावत होती रहे, बस। हेलो, नमस्कार, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं जनाब? आपका दोस्त दुश्मन सगा सौतेला doctor Syed Rizwan Ahmed face to face में आपका स्वागत खैर मकदम करता है। तो मौजूदा सूरत हाल ये है कि ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने, जैसा कि कम से कम मुझे मालूम था, लश्कर जाहिलिया के सदर माननीय जाहिल आज़म साहब को नहीं मालूम था, उनके प्रवक्ताओं को नहीं मालूम था, लश्कर जाहिलिया के मेंबरान उनको नहीं मालूम था, सोशल मीडिया पे लोगों को नहीं मालूम था, पर कम से कम मुझे मालूम था कि प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट 1991 gyanvapi के सर्वे के बीच में रोड़ा नहीं बनेगा। और ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने इसी बात को इसी बात को समझाते हुए अपने ऑर्डर में लिखा, उस ऑर्डर में जिसमें ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने इस जांच को सीनियर डिवीजन सिविल कोर्ट से उठाकर डिस्ट्रिक्ट जज को दे दिया। ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने लिखा कि ascertainment of the religious character of a place of worship is not barred by the act of 1991। Hindi में अनुवाद है कि ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने लिखा कि यदि आप एक स्थान का, एक प्रांगण का ये निरीक्षण करना चाहते हैं, विश्लेषण करना चाहते हैं, छानबीन करना चाहते हैं कि वास्तव में उसका रिलीजियस कैरेक्टर क्या है, वो मंदिर है, मस्जिद है, गुरुद्वारा है, क्या है, तो ये चीज़ act of 1991 places of worship act से बाध्य नहीं है। और यही बात कहते हुए उन्होंने डिस्ट्रिक्ट जज साहब को इसकी जांच या इसका ट्रायल, इसकी सुनवाई सौंप दी। अब दो तरह की एप्लीकेशनें साथियों पड़ी हैं। एक एप्लीकेशन ये पड़ी है मंदिर पक्ष की ओर से कि नीचे जो तहखाना है या जो दीवार है उसको तोड़ा जाए, उसके अंदर भी देखा जाए, कहा जा रहा है कि वहां पर भी shivling है। और एक एप्लीकेशन ये पड़ी है कि जो माना जा रहा है कि वजू खाने में, जो मंदिर पक्ष मान रहा है, जो वजू खाने में shivling मिला है उसकी पूजा की अनुमति दी जाए। तो इस पर बोलते हुए मुझसे जब पूछा गया Sushant Sinha भाई के शो में, तो पहले मैंने क्या कहा वो सुनिए, फिर आगे थोड़ा विस्तार से बताता हूं। लेकिन मुझे एक बात समझ में नहीं आती सुशांत भाई कि जब ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने जब ये सीनियर डिवीजन सिविल से ये मुकदमा डिस्ट्रिक्ट जज को ट्रांसफर किया, तो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने एक ऑब्जर्वेशन किया, ascertainment of religious character of place does is not barred by the Worship Act 1991 Hindi में अनुवाद यह है कि एक चीज की सत्यता तक पहुंचना कि ये प्रांगण या ये जगह का असल में मौलिक रिलीजियस करेक्टर क्या है, उस तक तक पहुंचना आर्टिकल एक्ट ऑफ 1991 से बाधित नहीं है। ये सुप्रीम कोर्ट ने बोला है, ये मैंने आपने नहीं बोला, ये बिल्कुल लेटेस्ट है। आपने इतने सारा अपनी रिसर्च बताई, अरे ये तो बहत्तर घंटे पहले की बात है भाई। जो अश्वनी भाई भी यहां बैठे हैं, मंदिर पक्ष के लोग भी बैठे हैं, सत पक्ष के लोग भी बैठे हैं, ये लाइन ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट की अपने आप में पर्याप्त है। जो अभी डिस्ट्रिक्ट जज की यहां एक एप्लीकेशन पड़ी है कल कि कोई दीवार गिरा दी जाए या कुछ दीवार हटाई जाए। अब अब यहां मेरा थोड़ा सा विरोधाभास है, मैं इसके सहमत इससे सहमत नहीं हूं। चवन्नी चवन्नी दस पैसा पांच पैसे से काम नहीं चलेगा और कॉम्प्लिकेशन पैदा होंगे। जब सुप्रीम कोर्ट ने यह बोल दिया है तो अगर मेरी एडवाइस हिंदू पक्ष या मंदिर पक्ष माने, मैं कहूंगा तुरंत एक पिटीशन लगाओ डिस्ट्रिक्ट जज की यहां कि ये पूरा प्रांगण जिसमें सांकेतिक पूजा होती रहे और सांकेतिक उधर कुरान की तलावत होती रहे, बस पब्लिक के लिए बंद किया जाए दो महीने के लिए और तुरंत इसको आर्कियोलॉजिकल सर्वे को हैंडओवर किया जाए। और ये दीवाल वो दीवाल वो दरवाजा नहीं, पूरे को छन्नी की तरह खंगालो, पूरे को खंगालो और छह महीने के अंदर तीन महीने के अंदर पूरी रिपोर्ट बना के दो कि ये वास्तव में यहां पर कहां कहां सनातन संस्कृति के सबूत मिलते हैं, स्नातक वास्तुकला के सबूत मिलते हैं।
मतलब पूरा खोद दो, पूरा खोद दो आप कह रहे हैं। ये तो उन्होंने दिया है सर कि वो तहखाना और ये तहखाना सब खोद दो।
पूरा पूरा नहीं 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 आर्कियोलॉजिकल सर्वे का जो तरीका है इसमें सबसे अच्छी बात यह वो खोदते नहीं है।
हम्म
वो ये नहीं कहेंगे कि मंदिर और मस्जिद दोनों गिरा दो, बिना दोनों इमारतों को खंडित किए आर्कियोलॉजिकल सर्वे इस तह तक पहुंच सकता है कि कहां पर क्या चीज है। जो भी तोड़ना की जरूरत पड़ेगी अब वो सिर्फ आर्कियोलॉजिकल सर्वे तोड़े, ये नहीं कि पहले ये दीवार गिरा दो फिर उसके बाद कोर्ट जाओ, अब वो दरवाजा खुलवा दो।
ठीक है,
अब ये चवन्नी दस पैसे के खेल नहीं खेलने चाहिए, सीधे दो रुपए का सिक्का मांगो।
चवन्नी दस पैसे का खेल होगा बंद और सीधा रुपए का होगा हिसाब।
पहला मेरा कथन यह है कि अगर ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने यह कह दिया है कि ascertainment of place of worship is not barred by the Places of Worship Act 1991, यानी कि ये पता लगाना कि ये जगह, ये स्थान, ये प्रांगण मंदिर है या मस्जिद है या मंदिर था या मस्जिद थी, इसका पता लगाना, इसका एक्सपर्ट ओपिनियन लेना, इसका सर्वे करना act of 1991 places of worship act से बाध्य नहीं है, पहली चीज। उसके आधार पर उन्होंने डिस्ट्रिक्ट कोर्ट को आदेश दिया कि आप इसकी सुनवाई करें। अब पहली चीज यहां निकल के आती है कि अगर ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने यह बात बोल दी है, अपने ऑर्डर में लिखा दी है, तो कोई भी एप्लीकेशन तो कोई भी एप्लीकेशन जो इसलिए डाली जाती है कि आगे इस स्थान का सर्वे ना हो, वो मेंटेनेबल नहीं है। कहने का मतलब है जो मस्जिद पक्ष है, अगर वो अब भी ये कह रहा है कि आगे इसका सर्वे नहीं होना चाहिए तो वो अनैतिक है, टेक्निकल ग्राउंड पे वो एक तरह से कंटेम्प्ट भी है, क्योंकि ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट इस पर ओपिनियन दे चुका है कि एक्ट ऑफ 1991 किसी भी स्थान के सर्वे को नहीं रोक सकता, बाधित नहीं कर सकता। इसके अलावा अब जो मैं बोलूंगा शायद कुछ लोगों को पसंद ना आए, जो दो एप्लीकेशन पड़ी हैं, एक जो ये पड़ी है कि नीचे एक दीवार गिराई जाए और आगे सर्वे को बढ़ाया जाए, दूसरी ये जो वजू खाने में shivling बताया जा रहा है, माना जा रहा है और मुस्लिम पक्ष उसको फव्वारा बोल रहा है, वहां पर पूजा की अनुमति दी जाए। तो आप लोग मुझे पहले सुन चुके हैं, अब मैं थोड़ा विस्तार से बता देता हूं। मैं इससे सहमत नहीं हूं। जैसा मैंने बोला, ये दीवार गिरा दी जाए, वहां अनुमति दे दी जाए, इससे और समाज में खामखा तनाव बढ़ेगा, खामखा, और जो भी बचा कुचा लुटा पिटा भाईचारा है वो और खंडित होगा और आहत होगा। जब ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने यह बोल दिया है कि किसी भी प्रकार की जांच एक्ट ऑफ 1991 से बाधित नहीं है, दूसरा अगर प्रथम दृष्टिया प्राइमा फेसाई इतने एविडेंस डिस्ट्रिक्ट कोर्ट को मिल गए हैं जहां से प्रथम दृष्टिया ये लग, अब ये इसी डिटेल में मत जाइए कि वो फव्वारा है या वो shivling है, पर प्रथम दृष्टि डमरू हो गए, ढोलक हो गए, त्रिशूलों की छड़ हो गई, ये जितना भी अंदर से स्वास्थ्य कमल आदि जितनी भी ये कलाकृतियां मिली हैं जो सनातन धर्म से जुड़ी हुई हैं, तो अब एक ऑर्डर, सिंगल ऑर्डर होना चाहिए मेरे हिसाब से कि इस पूरे प्रांगण को सील कर दिया जाए, चाहे वो मंदिर प्रांगण हो चाहे वो मस्जिद प्रांगण हो। पांच आदमी पूजा पद्धति के लिए, पूजा पाठ के लिए मंदिर में अलाउ करे जाएं, पांच आदमी अजान के लिए और बाजमात नमाज पढ़ने के लिए मस्जिद के लिए नॉमिनेट कर दिए जाएं, उनके कार्ड बन जाएं, जब वो एंट्री लें उनकी तलाशी हो, जब वो बाहर जाएं तब उनकी तलाशी हो, और ये पूरा प्रांगण आर्कियोलॉजिकल सर्वे को हैंड ओवर कर देना चाहिए, एक्सपर्ट्स को हैंड ओवर कर देना चाहिए। दो आदमी मंदिर पक्ष के उनके साथ अटैच कर दिए जाएं, दो आदमी मस्जिद पक्ष के उनके साथ अटैच कर दिए जाएं, और पूरे इस प्रांगण को बिना खंडित किए। दोस्तों, एक जगह मान लो एक, एक एक सीन ऑफ क्राइम है, हम जाएंगे, हम देखेंगे एक बॉडी पड़ी हुई है, आप ये देखेंगे। लेकिन जब उसी जगह पे फॉरेंसिक एक्सपर्ट्स आएंगे तो वो वहां पर वो वो देखेंगे जो आपकी आंखें नहीं देख सकती। वो कहेंगे देखिए ये एक बाल पड़ा है, वो उठाएंगे। वो कहेंगे देखिए ये डेड स्किन के सेल्स पड़े हुए हैं दो आदमियों के जो इस मृतक से अलग हैं, उनको उठाएंगे, फिंगरप्रिंटिंग करेंगे, फलाना कुछ भी करेंगे, वो करेंगे जो हम नहीं जानते वो क्या करेंगे। इसी तरह आर्कियोलॉजिकल सर्वे के एक्सपर्ट्स हैं, उनका एक प्रोफेशन है, उनको ये जगह हैंड ओवर कर दी जाए। ये नहीं कि ये दीवार अभी गिरा दो, वहाँ की भी चेकिंग करवा दो, पूरे का उनको सुप्रीम कोर्ट एक समय दे दे, तीन महीने का, चार महीने का, छः महीने का, पूरा सर्वे कर कर, खंगाल कर, हर तह तक पहुंचकर, हर परत तक पहुंचकर, कौन सा बेसमेंट कब बना, उस पर दीवार कब बनी, कौन सा ऊपर डोम कब बना, उसके अंदर कौन सा डोम छुपा हुआ है, वगैरह वगैरह, वो अपनी पूरी रिपोर्ट दें। रिपोर्ट ये भी आ सकती है कि साहब मस्जिद अलग है और मंदिर अलग है। रिपोर्ट ये भी आ सकती है कि आधी मस्जिद की जो फाउंडेशन है वो मंदिर से मिलती हुई है, यानी जो ये पूरी मस्जिद बनी है कम से कम आधा ये मंदिर का हिस्सा था। ये भी रिपोर्ट आ सकती है कि मस्जिद की पूरी फाउंडेशन जो है वो मंदिर की है, मटेरियल भी मंदिर का लगा है, वगैरह वगैरह वगैरह। मैं ज़्यादा डिटेल में नहीं जा रहा हूं। उसी हिसाब से फिर हाईएस्ट ऑफिस ऑफ इंडिया को, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को, प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया को एक कॉल लेनी चाहिए। लेकिन अब ये चवन्नी अठन्नी का खेल नहीं होना चाहिए, सीधे पूरे प्रांगण का सर्वे होना चाहिए, मेरा ये मत है। और जब तक ये ना हो जाए और एक कंक्लूसिव रिपोर्ट सामने ना आ जाए, फर्दर इस जगह के साथ छेड़खानी इंडिविजुअल्स को कि कोई एक पिटीशन डाल दे, कोई दूसरी पिटीशन डाल दे, अलाउ नहीं होनी चाहिए। चाहे वो ये पिटीशन हो कि हमें वहां पर पूजा पद्धति करने की अनुमति मिल जाए, ये भी अलाउ नहीं होनी चाहिए। चाहे वो ये पिटीशन हो कि आगे सर्वे नहीं होना चाहिए, ये भी अलाउ नहीं होना चाहिए। मेरे हिसाब से देश के लिए, समाज के लिए, भाईचारे के लिए ये ज़्यादा ज़रूरी है, बनिस्बत ये कि छोटी-छोटी बातें होती रहें, छोटी-छोटी पिटीशन पड़ती रहें, उस पर विवाद होते रहें, उस पर डिबेट होते रहें, उस पर तनाव होते रहें। So the court should take a final call और the government should take a final call कि प्राइमा फेसाई इतने एविडेंस हैं कि इतना माना जा सकता है कि कुछ ना कुछ कहीं गड़बड़ है, पूरे प्रांगण को सील करो, आर्कियोलॉजिकल सर्वे को हैंड ओवर कर दो। जय हिंद, वंदे मातरम, खुदा हाफिज।